बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का आज के हमारे इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम फिर से आपको जो है NCL target के 20 क्वेश्चन लेकर आए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, साइन बार की साइडों पर सुराख बनाने का उद्देश्य होता है। आपने साइन बार देखा होगा, साइन बार की जो साइडें होती है उस पर सुराख बने होते हैं, उनका उद्देश्य क्या है? यहाँ ऑप्शंस हैं, आसानी से प्रयोग में लाने के लिए, जाप का क्लैंप करने के लिए, डिस्चार्ज डिस्चार्ज रोकने के लिए, सरफेस कंटैक्ट में कमी लाने के लिए। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा जाप का क्लैंप करने के लिए। जो हमारे साइन बार में जो यहाँ पे इस टाइप से सुराख बने होते हैं उनका प्रयोग हम जाप में क्लैंप करने के लिए करते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिसीजन माप लेने के लिए वाल्स या रोलर्स का प्रयोग किया जाता है क्योंकि ये परिशुद्धता में फिनिश किए हुए होते हैं, इन्हें आसानी से बनाया जा सकता है, ए लाइन या पॉइंट कनेक्ट प्रदान करता है, ए सुदृढ़ होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा ए लाइन या पॉइंट कंटेक्ट प्रदान करते हैं। सी नंबर का जो हमारा इसमें राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्पादन विधि के स्वाभाविक एक्शन के कारण सरफेस टेक्सचर में बनने वाली विषमता को कहते हैं। रफनेस, बेबीनेस, बेबीनेस और यहाँ पे सेकेंडरी टेक्सचर। तो यहाँ पे बेबीनेस दो बार आपको दे दिया गया है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा रफनेस। इसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिक्सचर एक उत्पादक टूल है जिसका प्रयोग किया जाता है। तो फिक्सचर आपने देखा होगा, फिक्सचर का उत्पादन टूल है, इसका प्रयोग किया जाता है कंपोनेंट को लोकेट करने के लिए, कंपोनेंट को पकड़ने के लिए, कटिंग टूल को कंट्रोल करने के लिए और कंपोनेंट को लोकेट करने और पकड़ने के लिए। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा कंपोनेंट को लोकेट करना और पकड़ने के लिए। यहाँ पे जो है इसका डी नंबर का राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ड्राइंग में दर्शाई गई डायमेंशन है 20 प्लस माइनस zero point zero two M M, इसकी टॉलरेंस कितनी होगी? तो यहाँ पे आपको जी जो है 20 प्लस माइनस zero point zero two M M जो है एक ड्राइंग डायमेंशन दर्शाई गई है, इसमें टॉलरेंस आपको बताना है। इसके ऑप्शंस हैं बीस दशमलव ज़ीरो ज़ीरो एम एम एम, इसके बाद है हमारा यानी plus zero point zero two M M, इसके बाद है minus zero point zero two M M, इसके बाद है zero point zero four M M. तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा zero point zero four M M. D number का इसमें राइट आंसर हो जाएगा। इसमें zero point zero four M M का जो है टॉलरेंस होगा, यानी इसमें दो प्लस और दो माइनस होता है। इसके बाद यानी यहाँ पे आप प्लस माइनस देख रहे होंगे, इसे हम इस प्रकार समझ सकते हैं कि यहाँ पे प्लस माइनस है, यानी ये दो जीरो पॉइंट जीरो टू प्लस हो सकता है, zero point zero two minus हो सकता है, टोटल मिलाकर zero point zero four M M हो सकता है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैन हुक्स की धातु होती है। कैन हुक्स की धातु होती है रॉट आयरन की, हार्ड कार्बन स्टील की, कास्ट स्टील की और कास्ट आयरन की। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा रॉट आयरन की। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्नेस के उच्च तापमान को मापने के लिए प्रयोग किए जाने वाला इंस्ट्रूमेंट होता है। तो ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं थर्मोमीटर, बैरोमीटर, कैलोरीमीटर और पायरोमीटर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा पायरोमीटर। पायरोमीटर से जो है हम फर्नेस के उच्च तापमान को मापने के लिए प्रयोग करते हैं या इंस्ट्रूमेंट है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोर से लोकेशन लेने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जिग प्रयोग किया जाता है? बोर से लोकेशन लेने के लिए कौन सा जिग प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन हैं ड्रिल जिग, बॉक्स जिग, इसके बाद सॉलिड जिग और पोस्ट जिग। तो इसका राइट आंसर है हमारा पोस्ट जिग। पोस्ट जिग से जो है हम बोर से लोकेशन लेने के लिए इसका जिग का प्रयोग करते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉकवेल हार्डनेस टेस्टिंग में बी स्केल में लगाया जाने वाला मेजर लोड होता है। रॉकवेल हार्डनेस टेस्टिंग जो है मशीन होती है एक प्रकार की, इसमें यह क्रिया होती है, इसमें जो है बी स्केल में लगाए जाने वाला मेजर लोड होता है। इसमें जो है 100 किलोग्राम, 120 किलोग्राम, 150 किलोग्राम और 300 किलोग्राम। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा 100 किलोग्राम। जो है 100 किलोग्राम की वे स्केल में लगाया जाता है। इसमें हम जो है रॉकवेल हार्डनेस टेस्टिंग के लिए 100 किलो का मेजर लोड का प्रयोग करते हैं इसमें। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैटीरियल में खालिस्तान होने के कारण यह स्केच होने का प्रतिरोध करता है। तो ऑप्शंस हैं मेलिएबिलिटी, टफनेस, हार्डनेस और डक्टिबिलिटी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा हार्डनेस। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेपर में खालिस्तान के द्वारा रोटरी मोशन को रेसिप्रोटेक्टिंग मोशन में बदला जाता है। ऑप्शंस हैं रैक और पिनियन, बर्म और बर्म व्हील, रो, रोक आर्म और बुलगियर और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा रोक आर्म और बुलगियर।
इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टैंडर्ड पाइप फिटिंग में होती है। यहाँ पे जो है स्टैंडर्ड पाइप फिटिंग में होती है, तो यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं metric thread, B A threads, B S W threads और बी एस पी थ्रेड्स। तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा बी एस पी थ्रेड्स जो है इस पाइप में स्टैंडर्ड पाइप फिटिंग में होता है। तो यहाँ पे जो स्टैंडर्ड पाइप फिटिंग की जो करते हैं हम उसमें बी एस पी थ्रेड कटा कट, लगा होता है या कटा होता है। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है एक्सटर्नल थ्रेड को काटने वाले टूल्स का टूल्स को कहते हैं। एक्सटर्नल थ्रेड जब हम काटते हैं उस टूल्स को हम क्या कहते हैं? ऑप्शंस है ड्रिल है, रीमर है, डाई है और टेप है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा डाई। एक्सटर्नल थ्रेड यानी ऊपरी थ्रेड, ऊपरी थ्रेड जो हम काटते हैं, जैसे किसी पाइप के ऊपर जो हम ऊपरी थ्रेड काटते हैं उसे हम डाई के माध्यम से काटते हैं, और इंटरनल थ्रेड को हम जो है टेप के माध्यम से काटते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारा डाई। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम की चिपिंग करने के लिए फ्लैट चीजल का कटिंग एंगल होता है। तो एल्यूमिनियम की चिपिंग करने के लिए जो हम फ्लैट चीजल होता है उसका कटिंग एंगल कितना होता है? 35 डिग्री, 55 डिग्री, 60 डिग्री और 70 डिग्री। तो एल्यूमिनियम की जो कटिंग एंगल चिपिंग के लिए कटिंग एंगल होता है वो होता है हमारा 35 डिग्री। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे दूर करने करके आग को फैलने से रोका जा सकता है? तो यहाँ पे आपको ऑप्शंस हैं ईंधन, ऑक्सीजन, ताप, निम्नलिखित में से किसी एक को। तो यहाँ पे जो है किसे दूर करने से आग को फैलने से रोका जा सकता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा निम्न में से किसी एक को। अगर हम कहीं आग है वहाँ से हम अगर ऑक्सीजन अलग कर दें तो आग बुझ जाएगी, ईंधन अलग कर दें तो आग बुझ जाएगी, या ताप अलग कर दें तो आग जो है फैलने से रोका जा सकता है। तो तीनों में से कोई एक आप कम करते हैं तो आपकी जो है आग फैलने से रोका जा सकता है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्राई केमिकल एक्सटिंग्विशर का प्रयोग निम्नलिखित में से किस आग में उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे जो है electric fire, carbonation carbonation fire, oil fire और ए और बी दोनों। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा ए और बी दोनों। यहाँ पे इलेक्ट्रिक फायर और कार्बोनेशियन फायर जो है यहाँ पे प्रयोग करते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉम्बिनेशन सेट के किस हेड के साथ स्क्राइबर संलग्न होता है? तो जो कॉम्बिनेशन सेट होता है उसमें हेड के साथ स्क्राइबर संलग्न होता है, किस हेड के साथ? तो यहाँ पे जो ऑप्शन है centre head, protector head, square head और उपयुक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा स्क्वायर हेड। स्क्वायर हेड में जो है सात स्क्राइबर संलग्न होता है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम में वर्कपीस में रीमिंग करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शंस हैं मिट्टी का तेल, पानी, हवा का प्रेशर और लार्ड ऑयल। तो एल्यूमिनियम <clears throat> एल्यूमिनियम के वर्कपीस में जो है रीमिंग करते समय जब हम आ, किस चीज़ का प्रयोग करते हैं, तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर है वो है हमारा मिट्टी का तेल यानी केरोसिन का तेल। तो एल्यूमिनियम का जो वर्कपीस पर जब हम रीमिंग ड्रिलिंग करते हैं तो वहाँ पे हम मिट्टी के तेल का प्रयोग करते हैं, केरोसिन के तेल का प्रयोग करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग हर एग्जामों में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही फॉर्म की थ्रेड की फिनिशिंग करने और बनाए रखने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन हैं टेप है, थ्रेडिंग टूल है, थ्रेडिंग चेजर है और टेम्पर्ड टूल है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा थ्रेडिंग चेजर। इसके बाद नेक्स्ट और जो है लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, सर्किप सर्क्लिप्स किस मुख्य लोड के अंतर्गत आता है? तो ऑप्शंस हैं थ्रस्ट, टेसाइल, रेडियल और कंप्रेसिव। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा थ्रस्ट। तो दोस्तों ये हमारे जो बहुत इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चन थे, तो आपको लगभग सभी क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अगर कोई आपको इसमें डाउट है तो आप हमें कमेंट करके जो है हमसे पूछ सकते हैं, हम आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। और वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।